एक करोड़ के इनामी नक्सली प्रशांत बोस और उसकी पत्नी की गिरफ्तारी के विरोध में भाकपा माओवादी संगठन द्वारा भारत बंद का ऐलान कर दिया गया है। इसे देखते हुए जमुई और गिरिडीह पुलिस हाई अलर्ट पर हो गई है। वहीं नक्सलियों के बंद को सफल बनाने के लिए पूर्वी बिहार और पूर्वोत्तर झारखंड के शेख सचिव सह जोनल प्रभारी प्रदेश उर्फ सहदेव सोरेन के चकाई थाना क्षेत्र के बरमोरिया के जंगल में ही पहुंचे होने की खबर है। ग्रामीण सूत्रों की माने तो ये कहा जा रहा है कि प्रदेश द के ही साथ पंद्रह अन्य नक्सली उसके साथ चल रहे हैं। दो दिन पूर्व ही प्रदेश द अपने दस्ते के बाद साथ ही बरमोरिया के जंगल में पहुंचे चुके हैं, जबकि बीमार चल रहे नक्सली नेता पीटू राणा को इलाज के लिए संगठन के निर्देश पर कजरा और पीरी बाजार के इलाकों में ले जाया गया है, जहां कजरा के डॉक्टरों द्वारा उसका इलाज किया जा रहा है। आपको मालूम हो कि प्रदेश द हाईकोर्ट नक्सली है, उस पर झारखंड में 25 और बिहार में 5 लाख का इनाम जो है वो घोषित कर दिया गया है। प्रदेश द पिछले तीन दशक से ही नक्सलियों का थिंक टैंक माना जाता है। माओवादियों द्वारा बुलाए गए बंद को देखते हुए भेलवाड़ा घाटी में भी पुलिस और सीआरपीएफ द्वारा सीमाई क्षेत्र में अभियान तेज कर दिया गया है। शनिवार को भी पुलिस और सीआरपीएफ के जवानों द्वारा सीमांत इलाकों में सील कर सीमावर्ती क्षेत्र में हो रहे आवाजाही पर नजर रखी जा रही है। सुरक्षा बलों के द्वारा झारखंड बिहार की सीमा पर अवस्थित अति उग्रवाद और प्रभावित इलाकों को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। वहीं आपको बता दें कि देर रात सीआरपीएफ का अभियान जारी रहा था। बिहार के औरंगाबाद जिला सदर थाना बता दें आपको कि अस्पताल में भी शनिवार को कथित रूप से कोविड 19 रोधी टीके की दूसरी खुराक लेने के बाद एक महिला की मौत की खबर सामने आई है, जिसको लेकर अस्पताल में हंगामा भी हो गया है। वहीं डॉक्टरों के साथ मारपीट की खबर भी सामने आई है। पुलिस का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आने के बाद मृत्यु के सही कारणों का पता चल जाएगा। डॉक्टरों ने परिजनों द्वारा पिटाई किए जाने के आरोप लगाते हुए कार्रवाई की मांग कर दी है। पुलिस का कहना है कि मामले की जांच जारी है। औरंगाबाद जिले के खुदवा थाना अंतर्गत भदुआ निवासी जितेंद्र सिंह ने आरोप लगाया कि शनिवार दोपहर उनकी पत्नी रिंकू देवी टीके की दूसरी खुराक लेने के बाद जब घर के लिए निकली तो रास्ते में ही बेहोश हो गई। अस्पताल ले जाने पर ही डॉक्टरों ने उनकी पत्नी को मृत घोषित कर दिया और इस घटना से आक्रोशित परिजनों ने अस्पताल में तोड़फोड़ की है और अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर विकास कुमार और डॉक्टर अमृत कुमार के साथ मारपीट भी की है। दोनों डॉक्टरों ने किसी तरह भागकर अपनी जान बचा ली है। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस पर भी मामला जो है वो छानबीन कर रही है।
बिहार के मधुबनी ज़िले के झंझारपुर सिविल कोर्ट के एडीजी अविनाश कुमार पर हमला के लेकर ही ज़िले के तकरीबन दो दर्जन थाना अध्यक्ष और सभी इंस्पेक्टरों की बैठक आयोजित हुई है। बैठक में बताया गया है कि झंझारपुर व्यवहार न्यायालय के एडीजी अविनाश कुमार प्रथम के साथ मारपीट का मामला सामने आया है, जिसमें आरोप में ही आपको बता दें कि घायल एसएचओ गोपाल कृष्ण और एएसआई अभिमन्यु शर्मा को भर्ती करवाया गया है अस्पताल में, जिनका इलाज किया जा रहा है। आपको बता दें कि पुलिस अधिकारी ने बताया है कि गोपाल कृष्ण की हालत गंभीर बनी हुई है। साथ ही उन पर लगे आरोपों पर जिला पुलिस और पुलिस मेंस के कोषाध्यक्ष अरुण कुमार मिश्रा ने कहा है कि मामले की जांच चल रही है और साथ ही एडीजी अविनाश कुमार पर भी उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा है कि इससे पूर्व झंझारपुर फुलपरास के थाना अध्यक्ष के साथ भी उनका कार्यकाल विवादित रहा है, इसकी उच्च स्तरीय पर जांच होनी चाहिए। और वहीं उन्होंने ये भी कहा कि इस मामले की निंदा करते हुए उच्च स्तरीय जांच की मांग कर दी है। बता दें कि आपको कि झंझारपुर सिविल कोर्ट परिसर में ही गुरुवार को अजीबोगरीब घटना घटी थी। अपने फैसले को लेकर ही चर्चा में रहने वाले एडीजी प्रथम अविनाश कुमार पर हमला हुआ था। हमला करने वाले कोई और नहीं बल्कि दो पुलिस वाले ही थे। बताया जा रहा है कि उनके कैबिन में घुसकर उन पर हमला किया गया था। हमला करने का आरोप घोघरहिड़ा थाना अध्यक्ष गोपाल कृष्ण और एएसआई अभिमन्यु कुमार शर्मा पर लगा था। फिलहाल मामले की जांच जारी।